जब आप अपना डॉक्मेंट्स एडलवाइज ब्रोकिंग लिमिटेट में दिये हैं अपना डीमैट अकाउंट खुलवाने के लिए तो एक दिन के प्रोसेस के बाद जब आपका अकाउंट ओपन हो जाता है तो confirmation के रूप में आपको एक mail आता है एडलवाइज की तरब से जो contact के नाम से आता है तो चलिए अपने जीमियल अकाउंट में चलते हैं वहाँ देखते हैं यह देखें जो first mail है यह contact के नाम से हैं इसे open करेंगे account opening with e-sign मतलब आपके आधार नंबर पे अगर mobile नंबर आपने या email id रेजिस्टर कराया है तो आपको आप e-sign के द्वारा भी इसे confirm कर सकते हैं यह adult wise दिख रहा है यहाँ पे आपका नाम दिखेगा यह आपको greeting adult wise आपको greeting कर रही है greeting from adult wise it is our consent and endeavor to leverage technology and provide best in class services to our customers नीचे आएंगे नीचे फर्स्ट option में दिख रहा है आपको follow the e-sign process by clicking here यहाँ पे click करेंगे आप एक नया page open होके आएगा यहाँ लिखा हुआ एडल वाइज प्लीज प्रवाइड टू e-sign नीचे आएंगे आपका नाम दिखेगा यहाँ पे the document will be securely e-signed भाया आधार services तो चलिए आधार के माध्यम से e-sign करते हैं e-sign जो blue box दिख रहे हैं यहाँ पे click करेंगे अब यहाँ आधे से एक मिनट का समय लग सकता है देखिए nsdl का page open होके आया है nsdl electronic signature services तो इसके नीचे यहाँ पे देखे एक box बना हुआ है इसको tick करें यहाँ लिखा हुआ है I hereby authorized nsdl e-governance infrastructure limited to use my अधार अबलिक virtual id details as applicable for the purpose of e-signing of onboarding documents तो यहाँ आपको अधार number अपना put करना है अधार number put करने के बाद नीचे send otp send otp का option है उसपे क्लिक करें उसे fill करें जो otp आपको आया आप इसे देख सकते हैं यहाँ पे कि आपने सही input किया है या नहीं ने तो उसे फिर से confirm कर सकते हैं यहाँ से आधार के द्वारा जो आया हुआ है otp 551983 फिर से यहां match करें 551983 यहां recent का भी option है अगर नहीं दिख रहा है आपको तो verify otp पे click करेंगे बस यह छोटा सा process है आप आराम से कर सकते हैं नेवर कर सकते हैं इसे दिखे यह e-sign का process complete हुआ, confirmation e-sign successful यह form was successfully e-signed आपका नाम form id यह form id आपका trading account number हुआ ठीक है thank you झाल